चलिए यहाँ पर बात करेंगे Afghanistan टी ट्वेंटी का फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। देखो इस सीरीज का फर्स्ट मुकाबला हमने कवर किया तो वन साइडेड विनिंग किया था, लेकिन मिनी जीएल आता वो नजबुल्ला जदरन की वजह से मिनी जीएल चला गया था, लेकिन ओवरऑल प्रॉफिट रहा था। अब आए हैं फाइनल मुकाबला कवर करने के लिए। इनसे पहले भी कुछ मुकाबले मैंने ट्राई कर रहा था, लेकिन वहाँ पर बारिश की वजह से वो बैंडेड हो रहा था। तो अब तक जो सीरीज में हुआ वैसा ही होगा, ऐसा मान के हम नहीं चलेंगे। फाइनल मुकाबला है थोड़ा दबाव में, जहां पर थोड़ा सा बल्लेबाजी करना उतना आसान नहीं होगा जितना अब तक हुआ है। तो इन बातों को भी ध्यान में रखते हुए यहाँ पर मैं टीम बनाऊंगा। और देखो रिस्की टीम के साथ खेलेंगे, थोड़ा कम इन्वेस्ट करेंगे और एक बढ़िया सा रिस्की टीम के साथ हम लोग खेलने का प्रयास करेंगे जो मैं आपको दूंगा। तो मेरे भाई सबसे पहले अगर यदि आप इस मुकाबले को हमारे साथ खेल रहे हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल में अगर यदि आप ज्वाइन नहीं हो तो कर लो। छप्पन हज़ार से प्लस लोग वहां पर ज्वाइन है, क्योंकि फाइनल टीम देता हूं लाइनअप के बाद, प्लेइंग इलेवन आने के बाद जो टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का टीम देता हूँ, पिच रिपोर्ट, प्लेइंग इलेवन, यानी एक शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है तो सारा कुछ टेलीग्राम पे मैं देता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, जी हाँ मेरे भाई, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। आपको जुड़ने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट जो होता है वहाँ पर लिंक होगा। ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक चौरासी, उसी पे क्लिक यानी कि टच करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल छप्पन पॉइंट वन के सब्सक्राइबर वाले पे आओगे। यहाँ पर आपको फ्री में हर मैच का टीम वगैरह अपडेट सब कुछ मिलेगा। देखो मेरे भाई, ज़्यादा टाइम और ज़्यादा बड़ा स्कोर कार्ड मुझे देखने की आदत नहीं है, जो सोलिड है। देखो सीरीज में बहुत सारे मुकाबले खेले गए, आप भी जाकर देख सकते हो, फैन कोर्ट पे उपलब्ध है। लेकिन दोनों टीम जब आपस में खेला था तो वो मैच सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त है। हेड टू हेड जब हुआ था तो क्या हुआ था, बीडी की टीम पहले बल्लेबाजी करते एक सौ पंद्रह रन बनाती है आठ विकेट के नुकसान पे। मोहम्मद हारून की बात किया, एक छक्के एक चौके की मदद से सोलह। करियर रिकॉर्ड देखो उतना खास नहीं है। एस अटल बाईस बॉल में पच्चीस रन, एक चौके दो छक्के। इनका करियर रिकॉर्ड देखो बहुत शानदार है। ओडीआई का बेस्ट प्लेयर माना जाता है। वैसे टी ट्वेंटी में कई बार आक्रामक खेलने के चक्कर में विकेटें दे देते हैं, संभल कर खेलेगा, लंबा खेलेगा। हसमतुल्ला शाहिदी के बाद के इंटरनेशनल प्लेयर है, ये तो पहले गेंदबाजी भी करता था, अब गेंदबाजी करना बंद कर दिया, लेकिन बल्लेबाज काफ़ी सोलिड है। एक चौके एक छक्के जरूर लगाए, शानदार बैटिंग करता है। करीम जनत स्टार ऑलराउंडर माना जाता है Afghanistan का, डेथ में बेस्ट गेंदबाजी, साथ में आकर आक्रामक बल्लेबाजी। अब तक बल्लेबाजी इस सीरीज में तो खास नहीं कर पाए, गेंदबाजी कुछ हद तक इन्होंने किया। मोहम्मद आसिफ जीएल पर ट्राई करना, आई जजाई इन सब के ऊपर जाएंगे। अब देखो सामने की टीम जो गेंदबाजी किया था, जियाउर रहमान शरीफी, इनका करियर रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, लेकिन करियर रिकॉर्ड वाला गेंदबाजी नहीं कर रहा है। लास्ट सीजन देखो अच्छा खासा विकेट ये ले जाता था, ओडीआई जो होता था। डब्लू जदरन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, वैसा प्रदर्शन भी इन्होंने करके दिखा। दौलत जदरन एक बढ़िया ऑलराउंडर की सूची में आता है, थोड़ा बहुत बल्लेबाजी तो करता है, साथ में गेंदबाजी अच्छा खासा करता है, डेथ में भी डालेगा। मोहम्मद राइस की बात किया, चार ओवर चौदह रन दिए, दो विकेट लेकर डोमेस्टिक सर्किट का प्लेयर है और अच्छा करके आ रहा है।
एम यूसुफ जदरन की बात की जाए, इनका ओवर कट होता है, कितना ओवर डालेगा ये दिक्कत वाली बात है। एस आर्या ये भी ठीक ठाक है, चार ओवर डालेगा तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या चार ओवर डालेगा ये तो एक बड़ा सवाल है। अब लक्ष्य का पीछा करने के लिए यहाँ पर टीम तो उतरी भाई। यहाँ पर इब्राहिम जदरन देखा जाए नंबर वन बल्लेबाज देखा जाए Afghanistan का माना जाता है, जो रुक कर खेलता है, संभल कर खेलता है, लगातार इंटरनेशनल का हिस्सा है, ओडीआई, टेस्ट, टी ट्वेंटी हर जगह, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। टीम का कैप्टन भी है। एम टास्किन की बात की जाए, इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन जीएल पर ट्राई करेंगे, स्मॉल लीग के लिए मुझे लगता है नहीं। विकेट कीपर में कोई बढ़िया नहीं तो एजाई के साथ जाना चाहिए। एम राइज यहाँ से तेईस का योगदान दिया, साथ में गेंदबाजी भी ये करता है, तो इंपॉर्टेंट रह जाएगा। अब सामने वाले टीम में देखोगे वफादार मोहम्मद, अनुभव बहुत बढ़िया अनुभव है इनका डोमेस्टिक में, कई बार इन्हें इंटरनेशनल में भी मौका मिला है छोटे टीम में। आमिर हमजा क्वालिटी स्पिनर है, बल्लेबाजी आने पर बल्लेबाजी भी कर लेते, क्वालिटी स्पिनर यानी कसी हुई गेंदबाजी करता है। करीम जनत ऑलराउंडर है, इनको ड्रॉप नहीं कर सकते। खलील अहमद ये भी अंडर नाइनटीन जब वो चल रहा था वहाँ पर ये अच्छा कर रहे थे। अरब गुल चार ओवर डाला, बढ़िया किया, क्या फाइनल में ये बढ़िया कर पाएगा, करना चाहिए, अब तक सीरीज में भी बढ़िया करके आ रहे हैं। अब चलिए देखते हैं कॉम्बिनेशन किस किस प्रकार से हम लोगों को बनाना चाहिए। जी हाँ मेरे भाई कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी शानदार तरीका से। विकेट कीपरिंग में देखो एम टास्किन, ए जजाई, के अहमद जाई, इन तीनों में से किसी एक के साथ जाना होगा। देखो ए जजाई का रिकॉर्ड ठीक ठाक लगा और अनुभव जाता है, वैसे कुछ नया कुछ बेहतर करना चाहते हो तो इनके साथ जा सकते हो, लेकिन ए जजाई के साथ ही जाना चाहिए। यहाँ से मैं इब्राहिम जदरन को पिक करूंगा। एस अटल अब तक सीरीज में इन्होंने क्या किया, ठीक ठाक प्रदर्शन किया है और करियर रिकॉर्ड भी मैंने बताया बहुत बढ़िया ओडीआई में, टी ट्वेंटी में संभल कर खेलेगा तो दिक्कत है। एस शाहिदी यहाँ से इनको भी ड्रॉप नहीं कर सकते। बाकी चलिए करीम जनत हमारे टीम पे रहेगा, एम राइज हमारे टीम पे रहना चाहिए जो कि गेंदबाजी करके आपको देगा। और यहाँ पर दौलत जदरन, आमिर हमजा होगा, जेड रहमान शरीफी होगा। अब देखो यहाँ पर जो पिक करना है तीन गेंदबाज में से किन्हीं दो के साथ जाना कि अहमद डब्लू जदरन पिक कर लेते हैं, लेकिन यहाँ से एक और होगा वही अरब, अच्छा कर रहा है मेरे भाई। अब इनको ड्रॉप करना थोड़ा महंगा पड़ेगा। रिसेंटली देखो वफादार मोहम्मद पहले गेंदबाजी करे तो ये भी इंपॉर्टेंट रह जाएगा। हालांकि सीरीज में उतना खास प्रदर्शन नहीं किया जितना ये जाने जाते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए कुल मिलाकर हमारा ये टीम बन जाता है। अब हो सकता है मैं इन तीन में से किसी एक के ऊपर रिस्क लूँ और अगर यदि वो रिस्क सफल रहा तो बढ़िया प्रॉफिट, अगर यदि रिस्क सफल नहीं रहा तो आपको पता है रिजल्ट क्या आ सकता है। तो मैं रिस्क लूँगा, कॉन्टेस्ट जो है कम कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना, रिस्की कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना, वन साइडेड विन होगा या फिर वन साइडेड लॉस होगा। अब ऐसे मैच में कैप्टन बीसी के लिए हमें लगता है कैप्टन करीम जन्नत के ऊपर जाना चाहिए। बीसी देखो जिनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगी उनके डेथ गेंदबाज के ऊपर मैं बीसी जाऊंगा, याद रखना। तो फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। आशा करता हूं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट शानदार जाए, सारे भाई खुशी खुशी प्रॉफिट करें।